हेलो जी नमस्ते, chhattisgarh rojgar news में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए लेकर के आ गए हैं एक नई भर्ती। IIT Bhilai innovation and technology foundation के अंतर्गत यहां पर एक नई भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इस भर्ती प्रक्रिया में chhattisgarh के मूल निवासी, चाहे वो किसी भी जिले के अंतर्गत रहने वाले हैं, महिला और पुरुष दोनों तरह के अभ्यर्थी आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। IIT Bhilai innovation and technology foundation के अंतर्गत यहाँ पर भर्तियां निकाली गई हैं। भर्ती के लिए नोटिफिकेशन 15 फरवरी 2023 को यहाँ पर जारी किया गया है। बता दें, इस भर्ती प्रक्रिया में आप 15 मार्च 2023 तक online आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। बता दें, जो भी भर्ती होगी यहाँ पर टेम्परेरी कॉन्ट्रेक्चुअल अपॉइंटमेंट यहाँ पर भर्ती की जाएगी, कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भर्ती की जाएगी, अर्थात संविदा भर्तियाँ यहाँ पर की जाएगी, जिसके लिए आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके online आवेदन कर सकते हैं। online आवेदन करने की प्रक्रिया 15 मार्च 2023 यहाँ पर बताई गई है। बात करें पदों के विवरणों के बारे में तो Chief Executive Officer अर्थात सीईओ की एक पदों पर यहाँ पर भर्तियां की जाएंगी। इस भर्ती प्रक्रिया के लिए बात करें क्वालिफिकेशन की तो आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए टेक्नोलॉजी बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के अंतर्गत और कम से कम 10 से 12 साल का जो है आपके पास वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। वहीं डिजायरेबल क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस के बारे में बात करें तो कम से कम बैचलर की डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी या फिर मैनेजमेंट के अंतर्गत, तब आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। वहीं बात करें जॉब एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में भी यहाँ पर जानकारी दी गई है कि इस जॉब में क्या करना पड़ेगा और क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी उसके बारे में भी बताया गया है। और बात करें सैलरी के बारे में तो 18 से 30 लाख रुपए तक की पर एनम की जो है सैलरी आपको जो है देखने को मिलेगी। वहीं बात करें अपर एज लिमिट के बारे में तो यहाँ पर 55 ईयर बताई गई है। तो जो भी अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं, सीईओ के पद पर यहाँ पर एक पदों पर भर्तियां की जा रही हैं IIT Bhilai innovation and technology foundation के अंतर्गत। दूसरे नंबर की पोस्ट यहाँ पर जो निकाली गई है Senior Software Engineer की, जिसमें भी केवल एक पदों पर भर्तियां की जाएंगी। तो जो भी अभ्यर्थी Senior Software Engineer के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, बात करें क्वालिफिकेशन की तो M Tech, M E, M S की डिग्री होनी चाहिए या फिर आपके पास बी टेक, बी ई की डिग्री है तब आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। वहीं बात करें डिजायरेबल यहाँ पर क्वालिफिकेशन के बारे में तो यहाँ पर बताया गया है कि आपके पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का जो है अनुभव होना चाहिए जावा 8 के अंतर्गत। साथ ही साथ यहाँ पर एच टी एम एल की भी जानकारी बताई गई है। तो आपके पास कुछ डिजायरेबल यहाँ पर क्वालिफिकेशन है तो आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। वहीं बात करें इनके रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में भी यहाँ पर जानकारी दी गई है कि क्या क्या रोल आपको निभाना पड़ेगा और क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी उसके बारे में। और बात करें सैलरी के बारे में तो यहाँ पर बताया गया है कि आठ लाख चार हजार चालीस हजार रुपये तक का जो है आपको पर एनम जो है सैलरी देखने को मिलेगी। और वहीं अपर एज लिमिट के बारे में बात करें तो 45 ईयर यहाँ पर बताई गई है।
तीसरे नंबर की यहाँ पर पोस्ट निकाली गई है Project Engineer, जो कि IT के लिए होंगे, जिसमें दो पदों पर भर्तियां की जाएंगी। सॉफ्टवेयर डेवलपर के तौर पर जो है आप यहाँ पर काम करेंगे। और यहीं बात करें क्वालिफिकेशन की तो आपके पास एम टेक, एम ई या फिर एम एस की डिग्री होनी चाहिए, या फिर आपके पास बी टेक या फिर बी ई की डिग्री है, या फिर आपने कंप्यूटर साइंस के अंतर्गत इंजीनियरिंग किया हुआ है, तब आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। वहीं बात करें डिजायरेबल क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस के बारे में भी जानकारी दी गई है, तो जावा 8 के अंतर्गत आपके पास प्रोग्रामिंग नॉलेज होना जरूरी है, तब आप इसके लिए जो है अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ आपकी जो भी ड्यूटीज़ होगी, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, उसके बारे में भी यहाँ पर बताया गया है। वहीं बात करें सैलरी के बारे में तो 6 लाख पर एनम जो है आपको सैलरी देखने को मिलेगी। वहीं अपर एज लिमिट होगी सिक्सटी, थर्टी फाइव यहाँ पर एज बताई गई है। बता दें जो भी यहाँ पर भर्ती निकाली गई है, इस भर्ती प्रक्रिया के लिए जो है आप online आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। online आवेदन करने के लिए आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना होगा। chhattisgarh के मूल निवासी चाहे वो किसी भी जिले के अंतर्गत रहने वाले हैं, वे जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। महिला और पुरुष दोनों तरह के अभ्यर्थी जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ऑफिशियल पीडीएफ के फाइल के लिंक जो है मिल जाएगी, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ करके इन पदों की भर्ती में जो है शामिल हो सकते हैं और इस भर्ती प्रक्रिया का लाभ उठा सकते हैं। बता दें जो भी यहाँ पर भर्ती निकाली गई है IIT Bhilai innovation and technology foundation के अंतर्गत निकाली गई है। इस भर्ती प्रक्रिया में आवेदन करने की जो अंतिम तिथि यहाँ पर बताई गई है 15 मार्च 2023 तक की है, तो आप 15 मार्च 2023 तक online आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। बता दें online आवेदन करने के लिए आपको किसी तरह का कोई फीस यहाँ पर देना नहीं पड़ेगा। तो ये थी जानकारी IIT Bhilai innovation and technology foundation के अंतर्गत निकाली गई भर्ती प्रक्रिया के बारे में। इस भर्ती प्रक्रिया में chhattisgarh के मूल निवासी जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। वीडियो से जुड़ी किसी तरह के प्रश्न है तो कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करिए, अन्य लोगों के पास शेयर करना ना भूलिए और ऐसी ही rojgar परक जानकारी के लिए चैनल से जुड़े रहिए। हम आपसे मिलते हैं एक नई वीडियो में।